हेलो फ्रेंड्स आप सभी गान नीओ वल्टेक के ओफिशल यूटूब चलेंड में स्वागत हैं दोस्तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी कुश्कवरी है क्योंकि फॉइनली ग्राम पंचायत की तरफ से आज ही बंपर भरती का ओफिशल नोडिफिकेशन जारी हो चुका है तो दोस्तो इस वीडियो के माद देम से मैं आप सभी को ग्राम पंचायत की इस लेटेस इक्रमेंट की पूरी जानकरी देने वारा हूँ सबसे पहले आपको दिखा देते हैं ओफिशल नोडिफिकेशन जो की बंपर भरती का है दोस्तो एक हजार से अधिक पदो पर ये बंपर भरती जारी हो चुकी है और यहां पर post wise salary कितनी रहेगी, post कितनी है, यहां पर सारी जानकरी देर की है category wise कितनी कितनी vacancies है, apply कब से कब तक चलेंगे, सारी जानकरी आपको मिलेगी लेकिन दोस्तो आगे बंडने से पहले जल से जल इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने सबी दोस्तों के साथ शेर कीजिएगा और रोजाना सरकारी नोकरी की जानकरी सबसे पहले पाने के लिए चैनलन को आज ही सबस्क्राइब करें वीडियो के नीचे लाड बटन को दबा करके और घंटी का पैल आइकन जरूर दमाएं अगर आप 10 सुई या बारवी किलास पास है तो दोस्तों आप सभी के इंडियोट्स इस वेकिंसी के लिए अपलाई कर सकते हैं वेतन की बात कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर 60,000 से अधिक आपको महीने का वेतन मिल रहा है सेलरी मिल रही है और बड़ी भरती है दोस्तों लास जेट जो है 17 सेप्टमबर है 2020 की और मेल और फिमेल दोनों ही के इंडियर्स अपलाई कर सकते हैं सरकारी नौकरी है चलिए आपको सीधा हमारी ओफिशल वाप्साइट पर लेके चलते हैं और आपको बताते हैं अपलाई कैसे करना है तो हमारी ओफिशल वाप्साइट पर आने के लिए जल से जल गूगल में सर्च करें www.tipswarlbus.xyz जैसे आप सर्च करेंगे आप सिधा हमारी ओफिशल वाप्साइट पर आ जाएंगे तो दोस्तों आप देसकते हैं पंचायत और रूरल डवलप्मेंट डिपार्टमेंट की तरफ से ये भरती देखने को मिल रही है यहाँ पर आप देसते हैं post wise vacancies है कि कौन-कौन सी post यहाँ पर दी गई है assistant block development officer की vacancy है और यहाँ पर आप देसकते हैं गाउपंचाय secretary की भी vacancy है अलग-अलग category wise vacancies है और यहाँ पर junior assistant की vacancy है tax collector की vacancy भी है तो काफी सारी vacancy है total 1004 vacancy जारी कर दी गई है notification की और online आवेदन शुरू हो रहे है इसके ठीक है यहाँ पर selection process की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपका return exam होगा उसके बाद आपकी interview होगी salary यहाँ पर 14,000 से लेके 6,500 रुपे पर मन्त आपकी salary है eligibility की बात करते हैं जैसे कि education qualification is limit और application fees तो यहाँ पर आप notification पर आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि notification में यहाँ पर proper way में पूरी जानकरी mention नहीं है कि qualification क्या है इसकी लेकिन आपको बता दें अगर आप यहाँ पर 3,12 पास है तो आप apply कर सकते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं All India की विकेंस है फोरम फिल करते हैं तो qualification अगर आप भरते हैं तो आप मुझे comment box में जरूर बताएगा कि इस विकेंसी के लिए qualification क्या मांगी गई है तो दोस्तो आज की यह थी लेटर सेक्रमेंट की update अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजेगा चिल और को subscribe जरूर कीजेगा कर दोताएगאा तोचिताकि जरूर आपको यह थी बताएगा है अगरूर कीजे जरूर कर दोस्तो आबर के इस किल ही ठीजीब करने सेक्रमेंट